Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे France becomes a constitutional monarchy. Again a very interesting topic. Connect करो अभी पिछले वीडियो में आप जो पढ़ के आए उससे। तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, एक बार ताली बजाना पड़ेगी जोर जोर से सबको। क्यों? क्योंकि आखिरकार जो लोगों का संघर्ष था ना, वो क्या होता है, वो यहाँ पे एक तरह से देखते हैं ना कि अचीव, वो जिस चीज के लिए स्ट्रगल कर रहे थे वो उन्होंने अचीव कर लिया। सही में ताली वाली तो नहीं बजा दी थी, ठीक है। तो अब देखो क्या हो रहा है यहाँ पे कि आपने ये देखा कि कहीं ना कहीं जो ओल्ड रिजीम था उसमें लोग परेशान थे। लुइस सिक्सटीन ने अपना एक छत्र राज रखा था लेकिन लोग खुश नहीं थे, ठीक है। तो सबसिस्टेंस क्राइसिस वगैरह सब कुछ, लोग जागरूक हो चुके थे, ठीक है। तो जब स्टेट जनरल की मीटिंग बुलाई गई तो उन्होंने बोल दिया कि नहीं, हम टैक्स नहीं पे, मतलब एक तरह से क्या है, टैक्स बढ़ाने का वो जो सिस्टम है ना, तो उसमें इक्वल वोटिंग राइट होना चाहिए सभी के लिए, जो कि नहीं था। अब क्या होता वहां पे एक तरह से आप देखते हैं तो वो स्टेट जनरल की मीटिंग को बॉयकॉट करना, नेशनल असेंबली का बनना, उन्होंने संविधान बनाने का काम चालू कर दिया। कंट्री में जो सिचुएशन थी तो कहीं ना कहीं क्या होता है, वो सिचुएशन में आपको वायलेंस भी देखने को मिलता है, बेस्टाइल प्रेसिडेंट पे हमला हो जाता है, कंट्री साइड में हमले हो जाते हैं। और इस पूरी सिचुएशन में, ठीक है, जो हाथ से फिसलती जा रही थी उसके चलते राजा ने बोल दिया ठीक है मुझे माफ करो, मैं आपका संविधान मानता हूं, मैं नेशनल असेंबली को मानता हूं, ठीक है। तो उस तरह से क्या हो रहा है, France is going to become a constitutional monarchy. तो हमारी जो ट्रेन चल रही है उसमें अब क्या है, कौन सा स्टॉप आ गया है कि आखिरकार फ्रांस Constitutional Monarchy बनेगा। क्या है पूरी कहानी वो समझो। बेसिकली जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का काम तैयार किया गया था, किधर गया कॉन्स्टिट्यूशन ये, ठीक है, जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का काम तैयार किया, चालू किया था किसने, नेशनल असेंबली ने, वो खत्म कब होता है, तो National Assembly completed the draft of constitution in 1791। 1791 में देखो 1789 से कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा है, हमें भी दो ढाई साल लग गए थे, तीन साल, ठीक है, उन्हें भी दो ढाई तीन साल लग गए वहां पे, ठीक। तो उस तरह से क्या है, 1791 में एक ड्राफ्ट पूरा कंप्लीट हो गया और वो जो कॉन्स्टिट्यूशन बन के आया, तो अब ध्यान रखना किस चीज की बात कर रहे हैं हम, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1791, इस चीज को ध्यान रखना। तो उसमें the main object was, the main object या फिर objective of the constitution was to limit the powers of monarch. सबसे मेन मकसद क्या था कि क्यों बनाए कॉन्स्टिट्यूशन? कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का मेन मकसद यही था कि जो राजा है ना, जिसके पास एब्सोल्यूट पावर थी, तो ऐसा नहीं है राजा की पावर को चेक किया जा सके, राजा को क्या किया जा सके, लगाम में कसा जा सके, वो मेन ऑब्जेक्टिव था, ध्यान रखना। अब देखो क्या हो रहा है ना कि अगर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आना है तो वो कहीं से भी आ सकते हैं। What was the main objective of the constitution of 1791? चार ऑप्शन दे दिए, चारों को आपको सिमिलर भी लग सकते हैं, लेकिन आपको एकदम क्या होना पड़ेगा, प्रिसाइज होना पड़ेगा अपने ऑप्शंस पे। और वो कैसे हो पाओगे, जब आप इस तरह से क्या करोगे, एक बहुत कंसंट्रेशन के साथ वाली रीडिंग पढ़ोगे, री रीड करोगे, बार बार पढ़ोगे, जब आपको हर चीज पढ़ाई जाएगी। तो मेरा भी पर्सपेक्टिव यही है, मेरा ऑब्जेक्टिव भी यही है कि हर चीज मैं एनसीईआरटी की कवर करके दे दूं आपको कि कहीं से भी पूछ लो आप क्वेश्चन, ठीक है। मेरे बच्चे तैयार है एकदम बढ़िया, क्लियर है। तो इस तरह से क्या है, its main object was to limit the powers of the monarch, ठीक है। तो what was the main objective of the constitution of 1791? To limit the powers of the monarch.
These powers, instead of being concentrated in the hands of one person, were now separated and assigned to different institutions, the legislature, executive and judiciary. क्या हो रहा है? तो अब ये जो कॉन्स्टिट्यूशन बना तो इसमें वो जो फिलोसोफर्स के आइडियाज थे ना वो इनकॉर्पोरेट हुए। क्यों? क्योंकि लोग अगर रिवॉल्ट में खड़े हो रहे हैं तो इस कारण से हो पा रहे हैं क्योंकि वो फिलोसोफर्स उन्हें वो आइडिया दे पा रहे हैं। तो आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में, ठीक है, किस फिलोसोफर का आइडिया था कि सेपरेशन ऑफ पावर होना चाहिए, एक इंसान के पास पावर ना हो। उनकी बुक का नाम था the spirit of laws, hint दे दिया मैंने आपको, बताना। तो वही वही चीज यहां पर रिफ्लेक्ट होती है। तो जो कॉन्स्टिट्यूशन बना 1791 में, इसमें उन्होंने यही बोला क्या कि पावर सिर्फ एक इंसान के हाथ में क्यों हो, पावर को क्या कर दिया जाए, बांट दिया जाए। तो पावर को बांट दिया जाए, जैसे लेजिस्लेचर्स का काम हो लॉ बनाना, एग्जीक्यूटिव्स का काम हो कि उन लॉज को एग्जीक्यूट किया जाए, जुडिशियरी ये देखे कि कानून का गलत इस्तेमाल ना हो, ठीक है। तो इस तरह से ये जो मॉडर्न आइडियाज है ये आना स्टार्ट हो गए। तो जो रेवोल्यूशन से जो आइडियाज निकल के आए थे वो आइडियाज कहां देखने को मिल रहे हैं आपको, सिस्टम में, कॉन्स्टिट्यूशन में देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। This made France a constitutional monarchy. तो अल्टीमेटली फ्रांस इस तरह से Constitutional Monarchy बनता है कि जो नेशनल असेंबली ने कॉन्स्टिट्यूशन बनाना चालू किया था तो कॉन्स्टिट्यूशन बना के कंप्लीट कर दिया, उसके ये प्रोविजंस थे। बेसिकली Constitutional Monarchy मतलब क्या है कि राजा रहेगा, राजा आप सिंहासन पे बैठे रहो, आपको नहीं उठा के पटक रहे हैं, ठीक है, लेकिन आपको क्या है, आपकी गोदी में वो कॉन्स्टिट्यूशन रख दिया जाएगा। Now you have to work according to the constitution, rule of law establish कर दिया, हर चीज जुड़ी हुई रहती है। सिविक्स में पढ़ा है रूल ऑफ लॉ, यहां आ गया रूल ऑफ लॉ। तो मतलब राजा की पावर रहेगी, लेकिन राजा की पावर के ऊपर क्या रहेगा, संविधान की पावर रहेगी। यह चीज तय की गई कहां पे, जो 1791 का कॉन्स्टिट्यूशन बना उस हिसाब से, और इस तरह से फ्रांस एक Constitutional Monarchy बना, ठीक है। इतना ही नहीं है, अभी मतलब चीजें खत्म नहीं हुई है। इस कॉन्स्टिट्यूशन में जैसे अगर आप देखोगे ना, इस कॉन्स्टिट्यूशन में क्या बोल दिया कि अब इलेक्शन होंगे, ठीक है, अब नेशनल असेंबली के लिए इलेक्शन होंगे। तो नेशनल असेंबली पहले तो क्या है कि जो रिप्रेजेंटेटिव्स गए थे 600, उन लोगों ने मिलकर संविधान बना लिया, सब कुछ कर लिया। अब उन्होंने सोचा कि आगे कैसे चीजें चलेगी, तो आगे कैसे चीजें चलेगी उसके लिए उन्होंने बोल दिया कि हम नेशनल असेंबली के लिए इलेक्शन करवाएंगे। इलेक्शन करवाएंगे मतलब लोग वोट देंगे, वोट कौन देगा? तो पहले क्या था, फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट के पास ही पावर होती थी। अब क्या है, लेकिन अब वोटिंग राइट जो मिलेंगे तो अब थर्ड स्टेट के लोगों को भी वोटिंग राइट मिलेंगे। चलो बहुत अच्छी बात है सर, लेकिन बहुत अच्छी बात नहीं है क्योंकि यहां पे भी इक्वालिटी पूरी तरह से आई नहीं थी। देखो समझो कैसे, ठीक है। तो ये तय किया गया क्या कि सबसे पहले तो जो राजा है, राजा की पावर पे लिमिट लगा दी जाएगी कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से। कॉन्स्टिट्यूशन में जुडिशियरी होगी, एग्जीक्यूटिव होगा, लेजिस्लेचर होगा। अब लेजिस्लेचर जो है ना, जो लॉ बनाने वाली बॉडी रहेगी वो कौन सी रहेगी, नेशनल असेंबली रहेगी। अब नेशनल असेंबली में जो मेंबर्स जाएंगे ना, जो कह सकते हैं कि जो रिप्रेजेंटेटिव्स जाएंगे, ठीक है, कितने 745 मेंबर्स होंगे, 745 रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे। ये कैसे जाएंगे, तो इन्हें मतलब ये कैसे चुने जाएंगे, तो चुनाव के द्वारा। चुनाव में वोट कौन देगा वो चीजें समझाता हूं मैं आपको, ठीक है। तो national assembly was indirectly elected, मतलब आम जनता डायरेक्टली इलेक्ट नहीं करती थी, आम जनता इलेक्टर्स को इलेक्ट करती थी, ठीक है। तो citizens voted for a group of electors. Citizen क्या करते थे, तो सिटीजन जो है, तो सिटीजन इलेक्टर्स को चूज करते थे। इलेक्टर्स में सिर्फ मेन होते थे, ठीक है, इलेक्टर्स में सिर्फ मेन होते थे। तो 50,000 मेन जो होते थे वो वोट देते थे। वो वोट देके किसको चूज करते थे, नेशनल असेंबली को। नेशनल असेंबली जो लॉ बनाने का काम करेगी जो फ्रांस की लेजिस्लेचर बनेगी, ठीक है। तो ये कहानी थी, आगे समझ में। तो इस तरह से अब क्या हो रहा है, citizens voted for a group of electors who in turn choose the assembly. Clear हो गया। अब देखो not all citizens however had the right to vote. तो अब यहाँ पे क्या है कि Constitutional Monarchy आ गई है, इलेक्शन भी हो रहा है, लेकिन फ्रांस के हर सिटीजन के पास में वोटिंग राइट नहीं था। नॉट ऑल द सिटीजन्स, ठीक है, had the right to vote. तो दो तरह के सिटीजन उस समय पे बांट दिए गए थे फ्रांस में, एक्टिव सिटीजन्स और पैसिव सिटीजन्स। एक्टिव सिटीजन्स मतलब क्या है, only men above 25 years of age who paid taxes equal to the at least 3 days of a laborer's wage were given the status of active citizens. समझ अच्छे से, फ्रांस में जो सारे सिटीजन थे उन्हें वोटिंग राइट नहीं था, सिर्फ मेन को ही वोटिंग राइट था। अब बोलोगे तो सारे मेन वोटिंग राइट नहीं, सारे मेन के पास वोटिंग राइट नहीं है। मतलब सबसे पहले तो क्या 25 साल से ऊपर होना चाहिए, ठीक है। तो आज जैसे आप 18 इयर्स में वोटिंग राइट मिल जाते हैं, तो उस समय पे क्या था, 25 साल का कम से कम इंसान हो, चलो 25 साल के हो गए वोटिंग राइट मिल गया। नहीं, उसके साथ साथ में क्या है कि आपको टैक्स भी पे करना पड़ेगा, मतलब आपके पास प्रॉपर्टी हो, आप पैसा कमा रहे हो, मतलब गरीब इंसान जो था उसके पास में वोटिंग राइट नहीं था, ठीक है। तो who were active citizens, question यहां से निकल के आ गया। तो ध्यान रखना 25 साल से ऊपर के मेन, ठीक है, जो क्या करते थे, विमेन नहीं, सिर्फ मेन, मेन जो टैक्स पे करते थे एटलीस्ट 3 days of a labourer's wage, मतलब एक लेबर काम करके 3 दिन में जितना कमाता था ना, कम से कम उतना जो इंसान टैक्स पे कर रहा है उसको वोटिंग राइट दिया जाता था और उसे एक्टिव सिटीजन कहा जाता था, ठीक है। They were entitled to vote, ये एक एक्टिव सिटीजन हो गए, ठीक है। और एक और सेक्शन जो था सोसाइटी का, तो बचे हुए वो जो सब जिनके पास में वोटिंग राइट नहीं था, तो बच्चे, मेन जिनके पास प्रॉपर्टी नहीं थी, जो टैक्स नहीं देते थे, विमेन, इन सबको किस कैटेगरी में डाल दिया, पैसिव सिटीजन्स में। तो the remaining men and all women were classed as passive citizens, they were not entitled to vote, तो उन्हें वोटिंग राइट नहीं दिया जाता था। अब इस डायग्राम पे एक बार फिर से आते हैं हम। अब इस मतलब इस चार्ट को अच्छे से समझो, ये चार्ट समझाता है कि क्या फ्रेमवर्क निकल के आया था, ठीक है। The political system under the constitution of 1791, 1791 का अगर आप जैसे देखोगे ना ये कॉन्स्टिट्यूशन, तो उसमें क्या पॉलिटिकल सिस्टम बना था कि ये फ्रांस की जनता है, तो एक जनता का हिस्सा पैसिव सिटीजन होगा जिनके पास कोई वोटिंग राइट नहीं थे। About 3 million men, women, children and youth below 25 years, इन सबको क्या है, पैसिव सिटीजन बना दिया। फिर क्या है, ठीक है, एक्टिव सिटीजन थे तो about 4 million of the population of 28 million, ठीक है, तो 28 मिलियन में से 4 मिलियन जो लोग थे वो एक्टिव सिटीजन्स थे मात्र, ठीक है, वो एक्टिव सिटीजन्स थे जिन जो क्या कर रहे थे, एटलीस्ट 3 days of the labourers wage के बराबर क्या करते थे, टैक्स पे करते थे, तो उनके पास वोटिंग राइट था। अब ऐसा नहीं कि वो डायरेक्ट नेशनल असेंबली को चुनेंगे, ठीक है, वो क्या करते थे, वो इलेक्टर्स को चूज करते थे। अब इलेक्टर्स कौन है, तो देखो इलेक्टर्स समझ लेना, to qualify as an elector And then as a member of assembly a man had to belong to the highest bracket of tax payer. मतलब यहाँ पे पैसा फेंको तमाशा देखो वाला खेल चल रहा था कि जो इंसान जो जिसके पास में क्या है, कह सकते हैं कि बहुत ज्यादा पैसा है, ठीक है, वो क्या कर सकता था, अपने आप को क्वालिफाई करवा सकता था किस, किस किसके लिए, इलेक्टर के लिए। और जो इलेक्टर बनेगा वही इंसान क्या बन सकता था, मतलब जो इलेक्टर है वही इंसान नेशनल असेंबली में जा सकता था। मतलब एक्टिव सिटीजन हो आप, बहुत बढ़िया, आपके पास वोटिंग राइट है, लेकिन वोटिंग राइट होने से कुछ नहीं होगा, ठीक है। आप वोट दे सकते हो, इलेक्टर्स को चूज कर सकते हो। आपको इलेक्टर बनना है, नेशनल असेंबली का मेंबर बनना है, तो you have to be in the highest, in the bracket of highest tax payer, ठीक है। आपको टैक्स पे करना होगा हाईएस्ट, जितना ज्यादा टैक्स पे करोगे उतनी ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि आप लेजिस्लेचर का पार्ट बन जाओगे, ठीक है। अब ये लेजिस्लेचर क्या करती थी, नेशनल असेंबली किंग को कंट्रोल करती थी कि राजा अपने हिसाब से काम ना करे, राजा को रूल्स के हिसाब से काम करना होगा जो रूल्स नेशनल असेंबली बनाएगी, ठीक है। फिर एग्जीक्यूटिव में मिनिस्टर्स भी होते थे, मिनिस्टर्स को भी कंट्रोल नेशनल असेंबली करती थी। तो इस तरह से एक सेटअप बन गया था पूरा। अब क्या है कि इनके बीच में अगर डिस्प्यूट होता है एक्टिव सिटीजन पैसिव सिटीजन के बीच में, तो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के लिए जुडिशरी थी, जुडिशरी को भी इलेक्ट किया जाता था, और इलेक्ट अगेन कौन करेगा, सिर्फ एक्टिव सिटीजन्स करेंगे। तो ये पॉलिटिकल सिस्टम क्या है पूरी पिक्चर में आ गया था, क्लियर है। अब अगर जैसे कॉन्स्टिट्यूशन को देखोगे ना, तो कॉन्स्टिट्यूशन स्टार्ट कैसे होता है, the constitution began, constitution of 1791 began with the declaration of rights of man and citizen, ठीक है। Rights of man and citizen मतलब अधिकार किसको मिले हैं, सिर्फ पुरुष को मिले, महिलाओं को अधिकार नहीं मिले। इनइक्वालिटी अभी भी रिफ्लेक्ट हो रही है, ठीक है, इनइक्वालिटी अभी भी रिफ्लेक्ट हो रही है। और ये पॉइंट ध्यान रखना क्योंकि आगे पढ़ोगे आप, कहां एक सेक्शन आएगा चैप्टर में जहां पे विमेन के ही बारे में पढ़ेंगे कि विमेन और उनका जो कंट्रीब्यूशन रहा रेवोल्यूशन में, ठीक है, उनकी जो पोजीशन रही, वो सारी चीजें, क्लियर। तो इस तरह से कॉन्स्टिट्यूशन जो था वो किस चीज से स्टार्ट होता है, उसका डिक्लेरेशन क्या था, ध्यान रखना, rights of man and women, man and citizen, clear है। Right such as right to life, freedom of speech, freedom of opinion, equality before law. Equality before law मतलब कानून के सामने सब बराबर है, लेकिन इक्वालिटी वोटिंग, पॉलिटिकल इक्वालिटी नहीं थी, महिलाओं को वोटिंग राइट नहीं था, ठीक है। Were established as natural and inalienable rights. अब नेचुरल और इनएलिनिएबल राइट्स क्या होता है वो समझो पहले। मतलब ऐसे अधिकार जो आपसे छुड़ाए नहीं जा सकते, they belong to each human being by birth and could not be taken away. मतलब आपके अंदर समाया हुआ है ना, आपसे इनएलिनिएबल है, वो आपसे अलग नहीं किया जा सकता है, ठीक है। नेचुरल राइट से आप पैदा होते से आपको मिल गए। कौन से अधिकार? तो right to life, freedom of speech, आप जो चाहते हो बोल सको, आपके ऊपर कोई सेंसरशिप नहीं होगी, जो राजा आपको कंट्रोल करता था वो कंट्रोल नहीं कर पाएगा, ठीक है। आप ओपिनियन, इक्वालिटी बिफोर लॉ, सबको समान रूप से देखा जाएगा। इन सारी चीजों के राइट्स जो है वो प्रोवाइड किए गए अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1791, ठीक है। It was the duty of the state to protect each citizen's natural right. और ये सारे अधिकार जो मिले तो हवा में नहीं मिले हैं, इन्हें बाकायदा स्टेट के द्वारा प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो this was the arrangement, this was the whole setup introduced under the constitution of 1791, ठीक है। तो ये जैसे देखोगे declaration of rights of men and citizen citizens, ठीक है, वो फ्रेंच में लिखा है तो ये सारी चीजें बताई गई है। क्लियर हुआ? तो ये आर्टिस्ट ला बारबेरी बारबियर, ठीक है, तो ये ध्यान रखना, ऑब्जेक्टिव टाइप में क्वेश्चन में कहीं से भी आ सकता है। ये पूरी कहानी फ्रेंच के ट्राई कलर हो गया, विंग्ड वुमेन जो है तो इक्वालिटी बिफोर लॉ। अच्छा, सिंबल्स जो है ना, इन सिंबल्स की बहुत ज्यादा अपने आप में एक इंपॉर्टेंस है। ये सिंबल्स जैसे ब्रोकन चेन देखने को मिल रही है, तो ये सिंबल्स की क्या इंपॉर्टेंस है ये हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले, क्योंकि आप जो देखोगे ना दो पेज एक साथ मिले हुए ग्रीन ग्रीन, उसमें जो सिंबल्स बताए उस पर क्वेश्चन बनता है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम उस टॉपिक को बहुत अच्छी तरह से डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए Magnet Brains पर इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में इसी तरह से वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में यूट्यूब पर अवेलेबल है। और आपको अगर किसी भी प्रकार की दिक्कत जाती है ढूँढने में, ठीक है, वीडियो लेक्चर्स को अरेंज फॉर्मेट में नहीं मिल रहे हैं सर, ये दिक्कत हो रही है, तो आपको क्या करना है, simple Magnet Brains dot com search करना है गूगल पर, एक वेबसाइट आएगी, उस पर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। अब एक क्लास सेलेक्ट करो, क्लास सेलेक्ट करते से आपके सामने क्या आ जाएँगे, सारे सब्जेक्ट्स आ जाएँगे उस क्लास के। आपको जो भी सब्जेक्ट पढ़ना है उस सब्जेक्ट को सेलेक्ट करो, तो चैप्टर है, टॉपिक है, सब टॉपिक है, सब कुछ आपके सामने होगा। आराम से घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हो। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में, क्योंकि Kindergarten से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सब कुछ Magnet Brains पर अवेलेबल है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.